हे गाइस, आज की video में मैं आपको बताऊंगा amazon pay balance को डायरेक्टली अपने bank account में किस तरीके से transfer किया जाता है बिना किसी charges को। आपको कोई भी charges नहीं देना है। Then directly आप अपना जो balance है Amazon pe wallet में आपका जो भी balance पड़ा है उसे डायरेक्टली आप अपना जो bank account है उसमें transfer कर पाओगे zero percent के charges में। तो यहाँ पे सबसे पहले अमेज़ोन को आपको ओपन कर लेना है। यहाँ पे हमने अमेज़ोन को ओपन कर लिया है। उसके बाद में हमारा अमेज़ोन ओपन हो चुका है। यहाँ पे अब हमें amazon pay में आना है। amazon pay पे मैं क्लिक करता हूँ तो कुछ इस तरीके का आपके सामने इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे बेसिकली गाइस ये जो है मैं amazon pay पे क्लिक करता हूँ और ये amazon pay हमारा ओपन हो चुका है, कुछ इस तरीके से हमारे सामने दिखाई दे रहा है। उसके बाद में गाइस हमारा जो अमाउंट है वो दस रुपये यहाँ पे पड़ा हुआ है, आप देख सकते हो। इसको मैं डायरेक्टली अपने bank account में transfer करके दिखाऊंगा। आपका जितना भी अमाउंट हो, दस हज़ार, दस हज़ार जितना भी हो, उसे आप डायरेक्टली bank account में भेज पाओगे zero percent के charges में। इस video में पूरा कम्प्लीटली बने रहना है, तभी जाके आपको समझ में आएगा, वरना इस video में आपको यहाँ पे कोई भी समझ में नहीं आएगा। तो शुरू से लेकर लास्ट तक इस video में बने रहना है। ये दस रुपये है, इसे हम डायरेक्टली क्या करेंगे, बैंक में भेजेंगे। उसके लिए करेंगे क्या, इसको कट करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे आप लाइक जो भी इस्तेमाल करना चाहते हो, फ़ोन पे, गूगल पे, जिसमें भी आपको अमाउंट को लेना है, तो चलिए यहाँ पे मैं फ़ोन पे में या फिर गूगल पे या फिर पेटीएम में जिसमें भी लेना चाहते हैं उसको ओपन करते हैं। मैं लेना चाहता हूँ मेरा पेटीएम में, तो मैं पेटीएम एप्लीकेशन को ओपन करता हूँ। यहाँ पे गाइस मैंने मेरा जो पेटीएम एप्लीकेशन है उसको ओपन कर लिया है। आप लाइक किसी में भी लेना चाहता हो, फ़ोन पे, गूगल पे, मैंने पहले ही बताया, सेम ही प्रोसेस रहेगा। उसके बाद में यहाँ पे थ्री लाइन से मैं आपको प्रोफाइल वाला जो आइकन है, इस वाले जो आइकन है इसी पे आपको क्लिक कर देना है। और गाइस यहाँ पे जैसे ही क्लिक करोगे इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा। अगर आपकी फुल केवाईसी है तो ये जो क्यूआर कोड है आपके सामने शो होगा, अगर फुल केवाईसी नहीं है तो ये शो नहीं होगा। फिर आपको यहाँ पे है दूसरा क्यूआर कोड लेना है। तो चलिए सबसे पहले इस क्यूआर कोड को आपको करना क्या है, एक स्क्रीनशॉट ले लेना है। तो चलिए मैं इसका एक स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ। मैंने इसका एक स्क्रीनशॉट ले लिया है गाइस। उसके बाद में करेंगे क्या कि इसको हम बैक करेंगे और इसको कट करेंगे और फिर से हम जो है अमेज़ोन में आ जाएंगे। यहाँ पे हम अमेज़ोन में वापस से आ चुके हैं। अब करेंगे क्या कि यहाँ पे हमें करना क्या है कि यहाँ पे जो है स्कैन एनी क्यूआर का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस वाले ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे। जैसे इस पे क्लिक करोगे आपका जो क्यूआर कोड है वो स्कैनर चालू हो जाएगा। अब आपको करना क्या है, अगर आपके पास में स्कैनर अवेलेबल है तो आप स्कैन कर सकते हो, या फिर यहाँ पे स्कैन फ्रॉम गैलरी इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे ये गैलरी में रीडायरेक्ट कर देगा। उसके बाद में अभी जो हमने क्यूआर कोड को यहाँ पे लिया था वो ये रहा, क्योंकि अभी हमने इसका स्क्रीनशॉट लिया तो इस पे मैं क्लिक करूँगा। ये पेटीएम का है गाइस। उसके बाद में थोड़ा सा लोडिंग लिया जाएगा।
और आपका जो क्यूआर कोड है वो यहाँ पे इस तरीके से शो हो जाएगा, ठीक है। जो भी नाम है आपके पेटीएम में वो आ जाएगा। उसके बाद में यहाँ पे अमाउंट डालने के लिए बोल रहा है, तो चलिए मैं 10 का 10 ही रुपये यहाँ पे डाल देता हूँ। उसके बाद में यहाँ पे कंटिन्यू वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे जो कंटिन्यू दिखाई दे रहा है इस पे क्लिक करोगे, इस तरीके का यहाँ पे जो है इंटरफेस आ रहा है। उसके बाद में गाइस यहाँ पे ये बोल रहा है कि आपको जो है अगर कैशबैक चाहिए पच्चीस रुपये का तो आपको मिनिमम बीस रुपये यहाँ पे जो है भेजना है। चलिए मैं कैशबैक लेने के लिए कुछ पैसे को यहाँ पे फ़िलहाल अभी ऐड कर लेता हूँ। तो मैं आपको यहाँ पे जो है पूरा कम्प्लीटली दिखाने वाला हूँ। तो मैं इसको बैक करता हूँ और यहाँ पे मैं दस रुपये को और ऐड कर लेता हूँ हमारे पेटीएम जो भी यहाँ पे पेटीएम से हम इसमें लेंगे तो यहाँ पे दस रुपये और ऐड करता हूँ। मैं यहाँ पे इस पर जाता हूँ और दस रुपये को मैंने डाला, फिर से ऐड किया। सिर्फ मैं आपको दिखाने के लिए गाइस यहाँ पे ऐड कर रहा हूँ। उसके बाद मैं स्वाइप करता हूँ और यहाँ पे हमारा जो रुपये है वो ऐड हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे अभी देख सकते हो हमने स्वाइप कर दिया है, थोड़ा सा लोडिंग लिया जा रहा है। गाइस ये जो प्रोसेस है ये आपको नहीं करना है, क्योंकि ये जो है अमाउंट में ऐड कर रहा हूँ, आपको अमाउंट ऐड नहीं करना है। यूपीआई पिन को मैं एंटर करता हूँ और राइट टिक लगाता हूँ, थोड़ा सा लोडिंग लिया जाएगा। उसके बाद में यहाँ पे हमारा जो अमाउंट है वो सेंड हो जाएगा। देख सकते हो यहाँ पे लोडिंग लिया और हमारा जो अमाउंट है वो डायरेक्टली यहाँ पे क्या हुआ, अभी ऐड किया मैंने दस रुपये को फिर से ऐड किया हमारे wallet में। कट करता हूँ, ऐड हो चुके हैं, पूरी तरीके से कट कर दिया मैंने, वो मैसेज भी आ चुका है। और अब हमारा जो बैलेंस है वो कितना हो, हो चुका है, यहाँ पे बीस रुपये हो चुके होंगे, क्योंकि दस रुपये तो हमने पहले किए थे और दस रुपये ये तो बीस रुपये हो चुके हैं। अब ये जो बीस रुपये है, मैं मिनिमम बीस रुपये भेजना था, तो यहाँ पे मुझे कैशबैक भी लेना है, तो मैं बीस रुपये ऐड किया। अब यहाँ पे फिर से स्कैन एनी क्यू आर पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद में जैसे इस पर क्लिक करोगे फिर से वही प्रोसेस होगा, स्कैन फ्रॉम गैलरी पे क्लिक करेंगे। उसके बाद में जैसे इस पर क्लिक करोगे तो आपको जो गैलरी वाला ऑप्शन है वो यहाँ पे रिडायरेक्ट कर देगा। तो फिर से क्यूआर कोड को चुनना है, हमने क्यूआर कोड को ओपन कर लिया है, लोडिंग लिया जाएगा और यहाँ पे फिर से आपका जो भी नाम है वो यहाँ पे शो हो जाएगा। कितना भी हमारा ट्वेंटी रुपीज़ पड़ा है तो ट्वेंटी में मैं क्लिक करता हूँ। कंटिन्यू वाला जो ऑप्शन है इसी पे मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ पे देख सकते हो हमारा जो ऑफर है वो यहाँ पे देख सकते हो पच्चीस रुपये का जो कैशबैक है वो अगर हमें मिलेगा अप्रूव, यहाँ पे प्रोमो कोड है वो इस पर हम क्लिक करेंगे, क्योंकि हमें जो है प्रोमो कोड का यहाँ पे जो है पच्चीस रुपये ये भी लेने हैं। तो अगर ये चाहे तो यहाँ से आप लेना चाहते हो तो ले सकते हो, वरना कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो उसके बाद में यहाँ पे आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा, ध्यान से देखना गाइस, यहाँ पे शो मोर, यहाँ पे इस पर क्लिक करना है, वाई टू पे पे, सो इस पे शो मोर पे आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे गाइस अगर आप देखोगे तो आपको दो ऑप्शन मिल रहे हैं, Amazon pay balance, bank of India. अगर आपको यहाँ पे जो है बैंक ऑफ इंडिया पे ठीक है, इस तरीके से ठीक है, तो आपको amazon pay balance पे क्लिक कर देना है, कंटिन्यू वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद में पे वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
जैसे ही पे करोगे प्रोसेसिंग लिया जाएगा और यहाँ पे आपका जो बीस रुपये है वो यहाँ पे भेजा जाएगा, ठीक है। देख सकते हो हमने बीस रुपये भेज लिए हैं हमारे पेटीएम में, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा आए या फिर नहीं आए हैं। और यहाँ पे देख सकते हो मुझे पाँच रुपये का इंस्टेंट यहाँ पे जो है कैशबैक भी यहाँ पे जो है मिल चुका है। मैंने बीस रुपये यहाँ पे भेज दिए। मैं फिर से इसको कट करता हूँ, बैक आता हूँ और बैक आता हूँ, क्योंकि हमने जो है यहाँ पे कैशबैक भी ले लिया है पाँच रुपये का। इसको मैं रिफ़्रेश करता हूँ, एक बार से यहाँ से कट करता हूँ, फिर से amazon pay में आता हूँ। मैं आपको दिखा देता हूँ कि मेरा जो अमाउंट है वो गया या फिर नहीं गया है। देख सकते हो यहाँ से रिफ़्रेश हो रहा है क्योंकि यहाँ पे अभी हमारा जो चला गया है। हिस्ट्री पे चलता हूँ मैं, उसके बाद मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ ये जो है हमारा जो है दस रु बीस रुपये यहाँ पे चला गया है, ठीक है गाइस। अब गाइस हमें करना क्या है कि हमने जो अमाउंट भेजा है वो वाकई में गया है या फिर नहीं गया। ऊपर में हमें मैसेज भी आ चुका है, यहाँ पे अगर आप देखोगे दस रुपये यहाँ पे हमारे bank account में क्रेडिट हो चुके हैं। और यहाँ पे चलिए मैं आपको पेटीएम में चलता हूँ और यहाँ पे हिस्ट्री में आपको दिखा भी देता हूँ बैलेंस एंड हिस्ट्री पर चल के कि हमारा जो अमाउंट है वो आया है या फिर नहीं आया है। देख सकते हो गाइस यहाँ पे अभी मैंने जो है बीस रुपये यहाँ पे भेजे हैं, ठीक है। यहाँ पे आप टाइम टाइम को देख सकते हो, यहाँ पे टाइम कितना हुआ है, ग्यारह पैंतीस हुआ है और यहाँ पे ग्यारह चौंतीस पे मैंने भेजा था, ठीक है। और यहाँ पे जो है मेरा बीस रुपये यहाँ पे आ चुके हैं। तो इस तरीके से आप फ़ोन पे, गूगल पे, यहाँ पे amazon pay, किसी में भी आप अपना जो अमाउंट है वो ले सकते हैं क्यूआर कोड के थ्रू। अगर गाइस video अच्छी लगी, video को लाइक शेयर ज़रूर कर दें और चैनल पर आए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करें ताकि आगे भी आपको इसी तरह की video मिलती रहे।